जिसने जिंदगी में गरीबी को, भूख को महसूस किया है ना, वो इंसान कभी बोरा सकता नहीं है, कभी नहीं बोरा सकता, क्योंकि उसे पता है भूख किसे कहते हैं। इस संसार में बड़े बड़े दुख हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा दुख है गरीबी। और बड़े आश्चर्य की बात है, सगा भाई भी जब जेब खाली होती है तो मुंह फेर लेता है। सगा भाई, औरों की तो बात छोड़ दीजिए, सगा भाई भी कहता है बिजी हूं बेटा, थोड़ी देर में मिलूंगा। और जब बहुत पैसा होता है ना, तो दूर वाले भी आकर कहते हैं आपने हमें पहचाना नहीं, हम आपके रिश्तेदार ही हैं, फलाने के फलाने के फलाने के चाचा के मौसा के जीजा के फूफा के चाचा के नानी के ये लगे हम फलाने, हम तुम्हारी रिश्तेदारी हैं। एक भाई आया था मदद मांगने के लिए, किसी ने मदद नहीं करी। फिर समय बदल गया, फिर एक दिन आया तो 56 भोग परोसे, तो कहता है ले मेरे महंगे वाले कोट, खीर पी ले, ले मेरी सोने की चैन, हलवा खा ले। अरे जीजा जी आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? तो उसने कहा बेटा इन्हीं सबको तो खवाया जा रहा है, क्योंकि भूख तो मुझे उस दिन लगी थी जिस दिन मेरे पास कुछ भी नहीं था, आज तो इन्हीं सबको खवाया जा रहा है। एक बात आपसे हाथ जोड़कर कहूं, मेरी प्रार्थना है व्यासपीठ से कि बारात में खाना उतना ही बनवाइए जितना आपके यहां आने वाले आगंतुक खा सकें, क्योंकि जितना खाना डस्टबिन में जा रहा है, हो सकता है उस खाने से 100-200 परिवार की भूख मिट जाती है। और अन्न का अपमान कभी नहीं करना चाहिए, कभी नहीं अन्न का अपमान, क्योंकि जब ये तरसाता है ना, कोई नहीं सुनता।